Ravindra Jadeja का ट्वीट हुआ वायरल, चेन्नई के ऑलराउंडर ने बटोरी सुर्खियां। नमस्कार, मैं हूं सुनीता और आप देख रहे हैं NDTV Sports. IPL 2023 के मिनी ऑक्शन से पहले IPL की सभी 10 टीमों ने अपने रिलीज और रिटेन किए गए खिलाड़ियों की सूची जारी कर दी है। कुछ स्टार प्लेयर्स को टीम्स ने बाहर का रास्ता दिखाया है। जो बड़े प्लेयर्स जिन्हें बाहर का रास्ता दिखाया गया है उनमें शामिल है केन विलियमसन, ड्वेन ब्रावो और मयंक अग्रवाल। पंजाब किंग्स ने मयंक अग्रवाल को रिलीज कर दिया है और अब उनकी जगह अगले सीजन में पंजाब की कप्तानी शिखर धवन करते हुए नजर आएंगे। Chennai Super Kings ने भी अपने रिटेन और रिलीज किए गए खिलाड़ियों की सूची जारी कर दी है। फैंस के लिए खुशखबरी ये है कि चेन्नई की कप्तानी अगले सीजन में उनके पसंदीदा महेंद्र सिंह Dhoni करते हुए नजर आएंगे। इसी बीच Chennai Super Kings ने जब अपने रिटेन और रिलीज किए गए खिलाड़ियों की सूची जारी की तो उनमें Ravindra Jadeja का भी नाम था, जिन्हें चेन्नई ने रिटेन किया है। अब इस लिस्ट के सामने आते ही Ravindra Jadeja ने एक ऐसा ट्वीट किया जो इस वक्त काफी वायरल हो रहा है। दरअसल जडेजा ने अपने ट्वीट में लिखा कि सब कुछ ठीक ठाक है, रीस्टार्ट। आपको बता दें कि इससे पहले IPL 2022 की सीजन के दौरान महेंद्र सिंह Dhoni की जगह Ravindra Jadeja को चेन्नई का कप्तान बनाया गया था। उसके बाद जब चेन्नई की टीम लगातार हार रही थी तो जडेजा ने चेन्नई की कप्तानी Dhoni को दोबारा सौंप दी, जिसके बाद ये भी खबरें आई कि Ravindra Jadeja और चेन्नई के बीच सब कुछ ठीक ठाक नहीं है। फ्रेंचाइजी ने कई बार इस बात का दावा भी किया कि Ravindra Jadeja और Chennai Super Kings के बीच कोई मनमुटाव नहीं है, लेकिन फैंस कहां मानने वाले थे। इसी बीच अब Ravindra Jadeja ने येलो दिल का साइन और इमोजी शेयर करते हुए ये लिखा है कि चेन्नई और उनके बीच सब कुछ ठीक ठाक है और रीस्टार्ट भी उन्होंने यहाँ पर लिखा है। तो इस तरह से जो Ravindra Jadeja का ट्वीट है वो काफ़ी वायरल इस वक्त हो रहा है। रिटेन और रिलीज़ किए गए खिलाड़ियों की सभी टीम्स की लिस्ट सामने आ चुकी है और मैंने आपको बता दिया कि कुछ बड़े प्लेयर्स जो हैं उनको टीम्स ने बाहर का रास्ता दिखाया है। यही इस वक्त की बड़ी खबर है। खैर, आपकी पसंदीदा IPL team कौन सी है आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और ऐसी ही और स्पोर्ट्स से जुड़ी हुई अपडेट्स के लिए देखते रहिए NDTV Sports.